Phone tapping विवाद में घिरी केंद्र सरकार तो यूपी से विपक्ष पर हुआ CM Yogi का करारा प्रहार। कहा, संसद सत्र शुरू होने से ठीक एक दिन पहले रची गई अंतर्राष्ट्रीय साजिश। CM Yogi बोले, भारत को किसी न किसी रूप में अस्थिर करने की हो रही है साजिश। देश के यशस्वी नेतृत्व को बदनाम करना चाहता है विपक्ष। CM Yogi बोले, ये पहला मौका नहीं, 2020 में अमेरिकी राष्ट्रपति के भारत दौरे के दौरान दिल्ली में हुआ दंगा भी ऐसी ही एक साजिश का था हिस्सा। मुख्यमंत्री योगी ने किसान आंदोलन को भी विपक्ष की ऐसी साजिश का हिस्सा बताया। कहा, किसानों को मजहब के नाम पर भड़काया गया, सकारात्मक नीतियों पर हमेशा भ्रम पैदा करता है विपक्ष। संसद में आज भी गूंजा Phone Tapping का मुद्दा। दोनों सदनों में विपक्ष ने उठाया 40 पत्रकारों समेत 300 लोगों के Phone Tapping का मुद्दा। पीएम मोदी ने संसदीय दल की बैठक में कोरोना संकट पर की बात। कांग्रेस समेत विपक्ष पर नकारात्मक राजनीति का लगाया आरोप। बीजेपी सांसदों से कहा, कोरोना की स्थिति पर दुनिया से तुलना कर देश को बताएं सच। देश में सुस्त पड़ी कोरोना की दूसरी लहर। पिछले 24 घंटे में सामने आए 30,093 नए केस। देश में दूसरी कोरोना लहर में सामने आया मौत का अब तक का सबसे कम आंकड़ा। पिछले 24 घंटे में कोरोना से 374 लोगों की जान गई। देश में अब तक 41,18,46,401 लोगों का हुआ वैक्सीनेशन। भारी बारिश के बाद केदारनाथ धाम से भूस्खलन का संकट, सड़कों पर आ रहा पहाड़ी मलबा, लाइव तस्वीरें कैमरे में कैद।